नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Dream Winning Guruji 1.0 में। आज हम डिटेल में कवर करेंगे bcc vs pcc टीमों के बीच में जो ecs t10 का फाइनल मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे कौन सा बैट्समैन, कौन सा ऑलराउंडर और कौन सा बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगी, किन किन प्लेयरों को आप सी और वीसी के रूप में ट्राई करके चल सकते हो, ऐसे कौन से प्लेयर होंगे जो आज के इस मैच में आपके लिए स्मॉल लीग में एक बेस्ट पिक बनेगी और किन किन प्लेयरों को आप मेगा कॉन्टेस्ट जीएल में as a trump card pick use करके चल सकते हो। तो संपूर्ण एनालिसिस मिलेगा आपको इस वीडियो में। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी इस मुकाबले की फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी, वो मिलेगी गाइज आपको हमारे इस टेलीग्राम चैनल पे। और इस टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और साथ साथ जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग और मेगा कॉन्टेस्ट जीएल की टीमें होगी वो भी आपको हमारे इसी टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा गाइज, तो जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब आते हैं दोस्तों एनालिसिस सेक्शन में। तो दोस्तों, इस मैच का वेन्यू रहेगा विनोर क्रिकेट ग्राउंड में यह मुकाबला खेला जाएगा। आज रात आठ बजे यह मुकाबला स्टार्ट होगा। अगर दोस्तों बात की जाए पिच रिपोर्ट की, तो ओवरऑल यहाँ का विकेट है वो एक बैलेंस विकेट एक्सेप्ट किया गया है। साथ साथ देखो तो इस वेन्यू के ऊपर पेसर गेंदबाजों को भी काफी अच्छी मदद मिलती है। वहीं इस वेन्यू के फर्स्ट इनिंग के ओवर स्कोर की बात की जाए तो अस्सी व नब्बे के अराउंड आप अपना ओवर स्कोर वो एक्सेप्ट करके चल सकते हो। इसी के अंडर आपको ओवर स्कोर वो बनता हुआ नजर आ जाएगा। बाकी गाइस, इस वेन्यू की जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट होगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी बीसीसी की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक कर देना गाइज, केवल पचास लाइक का टारगेट रखा है, I hope आप जल्दी कंप्लीट कर दोगे। और हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर भी आप अगर पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी बीसीसी की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों इस टीम ने इस सीजन दस मुकाबले खेले, अपने आठ मुकाबले वोन करके आ रही है, वे दो मुकाबले हैं वो लॉस करके आ रही है। इस टीम की तरफ से आपको साहिल गोवर है वो ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मुकाबले में देखो तो बैटिंग में सत्रह रन नाबाद बनाए, उससे पहले भी देखो तो इतना अच्छा खासा प्रदर्शन इनका नहीं रहा है, लेकिन साहिल गोवर आपके लिए और पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में ट्राई करके चलाए। वहीं ओपन कराने के लिए आते हैं, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग खेल के दे सकते हैं, तो साहिल गौर को आप जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में वीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए एस डेविज की, तो लगातार ये भी ओपन कराने के लिए रही है। लास्ट मुकाबले में बैटिंग में पैंतीस रन बनाए, दो ओवर की बॉलिंग डाली, आठ रन खर्च करके एक विकेट निकाला। सेकंड लास्ट मुकाबले में बुरी तरह से फ्लॉप रहे, बैटिंग में भी अपना खाता नहीं खोल पाए, दो ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता भी नहीं मिली। उससे पहले वाले मैच में देखो तो बैटिंग में चालीस रन बनाए, दो ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया। तो डेविज आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलाए। ऋतिक तोमर की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में नंबर थ्री पे बैटिंग कराने के लिए बैटिंग में तियालीस रन नाबाद बनाए, दो ओवर की बॉलिंग डाली, पंद्रह रन खर्च किए, सफलता नहीं मिली। सेकंड लास्ट मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग डालते हुए एक विकेट निकाला। उससे पहले भी प्रदर्शन देखो तो इनका काफी लाजवाब रहा है। तो ऋतिक तोमर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, तो जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के दोनों कॉम्बिनेशन में सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो।
वहीं बात की जाए साजिब भुइया की तो लास्ट मुकाबले में इनको बैटिंग का मौका नहीं मिला, लेकिन दो ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डाली, पंद्रह रन करके तीन विकेट निकाल के दिए। उससे पहले भी इनका प्रदर्शन देखो तो काफी लाजवाब इस सीजन रहा है, तो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, तो सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए कमल सिंह की तो बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहेगा। लास्ट मुकाबले के दोनों मुकाबले में देखो तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों का मौका नहीं मिला है, तो एक रिस्क की पिक रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। सुहान फरहद की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में बैटिंग का मौका नहीं मिला, लेकिन दो ओवर की बॉलिंग डाली, चौदह रन करके दो विकेट निकाला। सेकंड लास्ट मुकाबले में एक विकेट और थर्ड लास्ट मुकाबले में दो विकेट सोहन फराद आपको निकाल के दे चुके हैं। फॉर्म काफी लाजवाब चलिए, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलाएं। वही बात की जाए मुख्तार की तो लास्ट मुकाबले में बैटिंग और बॉलिंग दोनों नहीं करवाई गई, रिस्की पिक आपके लिए रहेगी, तो सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। जादिद मोहम्मद भी आपके लिए एक रिस्की पिक रहेगी, देखो तो अभी तक एक ही मुकाबले में ठीक ठाक इनिंग खेल के दिए, तो एक रिस्की पिक रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। जावेद इकबाल की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग डाली, पंद्रह रन खर्च की, सफलता नहीं मिली। उससे पहले भी दो नौ मुकाबलों में देखोगे तो विकेट लेस रहे, ज्यादा से ज्यादा आपको एक विकेट निकाल के दे सकते हो। चाहो तो आप जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में ट्राई करके चल सकते हो गाइस, बाकी समोली वगैरह में सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। महावीर नवील आपके लिए रिस्की पिक रहेगी, साथ साथ इमरान हुल्क ने भी लास्ट मुकाबले में बैटिंग और बॉलिंग दोनों नहीं करवा के दी, तो दोनों पिक आपके लिए रिस्की पिक रहने वाली, तो आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। बाकी बीसीसी की बेंचेज में जो भी अपडेट आएगी गाइस वो मिल जाएगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक मिलेंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो जल्दी से जाके गाइस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। अगर दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो केवल पचास लाइक का टारगेट है, आई होप आप जल्दी कंप्लीट कर दोगे। और जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो आफ्टर टॉस आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जल्दी से जाके गाइस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी पीसीसी की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों इस टीम ने भी इस सीजन दस मुकाबले खेले, आठ मुकाबले वोन करके आ रही, दो मुकाबले है वो लॉस करके आ रही है। इस टीम की तरफ से आपको नमीम लाला है वो ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मुकाबले बैटिंग में पैंतीस रन बनाए, सेकंड लास्ट मुकाबले में खाता नहीं खोल पाए, थर्ड लास्ट मुकाबले में अट्ठावन रन की नहीं खेली। वहीं लास्ट के तीन मुकाबले में देखो तो नवीन लाला आपको बॉलिंग नहीं डाल के दे रहे, लेकिन बैटिंग में अच्छा खासा करवा के दे रहे हैं। उससे पहले भी इनका प्रदर्शन काफी लाजवाब रहा है, तो आपके लिए एक सेफ सीवीसी की चॉइस रहने वाली है, तो सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके कैप्टन वाइस कैप्टन है वो ट्राई करके चल सकते हो गाइज। वहीं बात की जाए इनके साथी ओपनर सुदेश विक्रमा शेखर की, तो लास्ट मुकाबले में देखो तो बैटिंग में केवल दो रन बनाए, लेकिन दो ओवर की बॉलिंग डालते हुए तीन विकेट निकाल के दिए। सेकंड लास्ट मुकाबले में बैटिंग में एक रन बनाए, बॉलिंग डाले नहीं, लेकिन उससे पहले भी सुदेश का प्रदर्शन इस सीजन देखो तो काफी लाजवाब रहा है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके सुदेश विक्रमा शेखर को आप सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो। अरुण आलोकन की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले नंबर थ्री पे बैटिंग कराने के लिए बैटिंग में नौ रन बनाए, एक ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया। उससे पहले भी कई मुकाबलों में इनका प्रदर्शन काफी लाजवाब रहा है, तो अरुण आलोकन आपके लिए जीएल वगैरह में एक ट्रंप कार्ड पिक रहेगी, तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में कवर करके चाहो तो सीवीसी भी ट्राई करके चलते हो।
वहीं कुशाल की बात की जाए, एक रिस्की पिक रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। आकाश पार्मर की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में जरूर उन्होंने छब्बीस रन की इनिंग खेल के दी, लेकिन उससे पहले इनका प्रदर्शन देखोगे तो फॉर्म इतनी अच्छी खासी नहीं रही है, तो एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह की कॉम्बिनेशन में ट्राई करके चल सकते हो। वहीं शरण रामकृष्ण की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में इस टीम की तरफ से खेलने के लिए उससे पहले अभी तक एक भी मुकाबला नहीं खेला, लेकिन बैटिंग में तेईस रन नाबाद बना के दिए, तो एक और इससे पिक रहेगी। इस मैच में देखो तो आपको टॉप ऑर्डर में भी बैटिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं, तो आओ तो अपनी टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। सामिर की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले बैटिंग में नौ रन आए, एक ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली। उससे पहले देखो तो दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट और एक विकेट दो तीन मुकाबलों में ये निकाल के दे चुके हैं, तो सामिर आपके लिए और इससे पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलते हो। सुमित पटेल की बात की जाए तो लास्ट मुकाबले में देखो तो बैटिंग का मौका नहीं मिला, एक ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिए। उससे पहले वाले मैच में देखो तो बैटिंग में सत्रह रन आए और इस पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप जरूर से ट्राई करके चलते हो। आलिद अहमद की बात की जाए तो लास्ट के दोनों मुकाबलों में देखो तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों नहीं करवा के दे रहे, तो एक रिस्की पिक रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क काफी आसानी से ले सकते हो। वहीं बात की जाए नवीन पदम राजू की, तो लास्ट मुकाबले में दो ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली। उससे पहले देखो तो दो विकेट और तीन मुकाबलों में एक एक विकेट नवीन पदम राजू आपको निकाल के दे चुके हैं। इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में ट्राई करके चलाएं। वहीं बात की जाए डी रामदीन की, तो लास्ट मुकाबले में देखो तो दो ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली। उससे पहले इन्होंने एक भी मुकाबला इस टीम की तरफ से नहीं खेला है, एक रिस्की सी पिक रहेगी। बाकी आपको कंप्लीट दो ओवर की बॉलिंग डाल के दे रहे तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में आप अपनी टीम में जरूर से ट्राई करके चलते हो गाइज। बाकी पीसीसी की बेंचेज में जो भी अपडेट आई गाइज वो मिल जाएगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक मिलेंगे आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। दोस्तों ये तो हो गया दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और क्या रहेगी आज की हमारी dream11 की डेमो टीम गाइस। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में साहिल गौर आपको ओपन करवाते हुए नजर आ जाएंगे, फॉर्म भी ठीक ठाक चलिए, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलाएं। बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में वीसी भी ट्राई करके चलते हो, आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, ओपन कराने के लिए आते हैं, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग खेल के दे सकती है। वहीं बात की जाए हिलाल अहमद की, तो बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहता है, बैटिंग आने के चांसेस भी काफी कम रहेंगे, तो आप सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो गाइज। वहीं बात की जाए बैटिंग ऑर्डर में जाहिद अहमद की, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, ऑरेंज पिक रहेगी, बैटिंग ऑर्डर में आप अपनी टीम में जरूर से ट्राई करके चलते हो। इमरान उल हक की बात की जाए तो बैटिंग ऑर्डर इनका काफी ज्यादा नीचे रहता है, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। मुख्तार की बात की जाए तो बैटिंग ऑर्डर देखो तो नंबर छह या नंबर सात पे आपको बैटिंग करवा के देंगे, उस कंडीशन में एक रिस्क पिक रहेगी, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो। आकाश परमर की बात की जाए नंबर पांच पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, हालांकि फॉर्म इतनी अच्छी खासी नहीं चले, लेकिन बैटिंग ऑर्डर में आपको अन्य अच्छी पिक नहीं मिलेंगे जिनके बैटिंग आने के भी चांसेस रहेंगे, तो उस कंडीशन में आप आकाश को अपनी टीम में जरूर से ट्राई करके चलते हो। वहीं बात की जाए कुशल की, तो कुशल का भी बैटिंग ऑर्डर देखो तो नंबर चार या नंबर पांच पे आपको बैटिंग करवा के देंगे, लेकिन फॉर्म इनकी भी इतनी अच्छी खासी नहीं चली है, लेकिन आपके लिए और अच्छी पिक रहेगी इस मुकाबले में, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलते हो। बैटिंग ऑर्डर में आप देखोगे तो इतनी अच्छी पिक आपको नहीं मिलेगी, उस कंडीशन में आप इन तीनों प्लेयर को अपनी टीम में ट्राई करके चल सकते हो।
ऑलराउंडर सेक्शन में बात की जाए, डेविज आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके चलाएं। नवीन लाला भी आपको ओपन करवाते हुए नजर आ जाएंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके आप दोनों को सीवीसी ट्राई करके सकते हो। सुदेश विक्रमा शेखर की बात की जाए तो आपको ओपन में बैटिंग जरूर से करवा के दे रहे हैं, लेकिन लास्ट के दो तीन मुकाबलों में देखोगे तो बॉलिंग नहीं डाल के दे रहे हैं, लेकिन इस मुकाबले में आपको कंप्लीट दो ओवर की बॉलिंग डालते हुए नजर आ जाएंगे। उस कंडीशन में आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके सीवीसी ट्राई करके चलते हो। वहीं बात की जाए शाहिद भूमिया की, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। हालांकि लास्ट मुकाबले में नंबर थ्री पे बैटिंग कराने के लिए, सेकंड लास्ट मुकाबले में ओपन कराने के लिए, लेकिन इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके सीवीसी ट्राई करके चलते हो। नवीन पदम राजू आपके लिए और ऐसी पिक रहेगी, चाहो तो जीएल वगैरह में ट्राई करके चल सकते हो, स्मॉल वगैरह में सीधा सीधा ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। अरुण आलंकन आपको नंबर थ्री पे बैटिंग करवाते हुए नजर आ जाएंगे, आपके लिए ओवरेज पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप जरूर से ट्राई करके सकते हो। जावेद इकबाल आपको कंप्लीट दो ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, तो जीएल वगैरह में ट्राई करके चलते हो। बाकी आप ऑलराउंडर सेक्शन में देखो तो स्मॉल लीग में आपके लिए जावेद इकबाल एक रिस्की पिक रहेगी, बाकी जीएल वगैरह में चाहो तो जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में बात की जाए, ऋतिक तोमर आपको नंबर थ्री या नंबर चार पे बैटिंग करवा के देंगे, प्लस आपको कंप्लीट दो ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके आप जीएल वगैरह के कॉम्बिनेशन में चाहो तो सीवीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। एस फराद भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, आपको कंप्लीट दो ओवर की बॉलिंग डाल के देंगे, फॉर्म भी काफी लाजवाब चली है, तो सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके चलाएं। डी रामन की बात की जाए तो एक और ऐसी पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो गाइस, बाकी जीएल वगैरह में आप अपनी टीम में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। बाकी दोनों रिस्की पिक रहेगी आपके लिए, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो गाइस। वहीं नीचे बात की जाए साहिल सुमित पटेल की, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, लास्ट मुकाबले में एक विकेट, सेकंड लास्ट मुकाबले में तीन विकेट, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, सीधा सीधा आप अपनी टीम में कवर करके चल। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो आपको हमारे इसी टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो इंपॉर्टेंट रहेगा गाइज आपके लिए टेलीग्राम चैनल, तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो फिलहाल के लिए देखो तो गाइज अपनी टीम में सुदेश विक्रमा शेखर को मैं अपनी टीम में वाइस कैप्टन ट्राई करके चलाऊं। वाइस कैप्टन की बात की जाए तो ये फिलहाल के लिए देखो तो शोएब भूमिया को मैं अपनी टीम में वाइस कैप्टन ट्राई करके चलाऊं, आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों करवाते हुए नजर आ जाएंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से सीवीसी ट्राई करके चलते हो। नवीन लाला हो गया, साथ साथ डेविज हो गया, दोनों भी आपके लिए सेफ सीवीसी की चॉइस रहने वाली है, दोनों आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों करवाते हुए नजर आ जाएंगे, तो जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके सीवीसी ट्राई करके चलते हो। वहीं ऋतिक तोमर को आप जीएल और स्मॉल के दोनों कॉम्बिनेशन में सीवीसी ट्राई करके चलेना गाइस, आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो दोस्तों देखो तो ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो फाइनल टीम होगी वो हाफ टॉस के बाद आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ब्लू कलर के लिंक रहेंगे, सिंपली आप वहां पे क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अगर दोस्तों आपको हमारा स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना गाइज। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत।